अब्हाइब आप आप सब लोग आप सब लोग बहुत अच्छ होंगे घाइस आज आपके साथ में एक प्रॉड़क्ट शेयर करूँगी जोकी है बेबी लोशन मैंने इससे पहले भी एक product review किया हुआ है baby lotion के पारे में आपके साथ जो कि Johnson & Johnson अपनी का था और उसमें मैंने आपको बताया था कि जैसे जैसे weather change होता है हमारे skin की तरह हमारे बच्चों की skin भी change होती है उसकी type और उसकी need change होती है वैसे ही अब जैसे winter शुरू हो गए है और winter में हमारी skin को सबसे ज़्यादा जो चीज चाहिए होती है वो चाहिए होता है moisture और so guys winter में हमारी skin की तरह हमारे बच्चों की भी skin dry होती है so जैसे हम अपनी skin के according weather के according अपना moisturizer change करते है हमें अपने बच्चों का moisturizer भी उनकी skin की need और type के according और weather का according चेंज करना चाहिए so guys आज जो product मैं आपके साथ शेयर करने चाहरी हूं वो है डव की तरह से जो की है baby dove baby lotion with rich moisture जिसकी packaging आप रेख सकते है कुछ ऐसी है और यह एक newly launched product है और इसका price है 180 रुपीज और इसमें आपको 200 ml product मिलता है और इसमें आपको 2 साल की shelf life भी मिलती है so guys जैसे कि मैंने आपको बताया कि यह एक newly launched product है और जब मैंने इसे खरीदा तो उसके बाद मैंने इसके reviews check किये but मुझे कहीं से भी इसके कोई भी reviews नहीं मिले so मैंने 15 दिन अपनी बेटी के skin पे इसे use किया और I think मैं अब इसकी review के लिए बिलकुल ready हूँ आपके साथ share करने के लिए so guys अब बात कर लिएते हैं इसके claims के बारे में की company इस product के बारे में क्या claim करी है so जो इसका पहला claim है वो है कि 100% skin natural nutrients है इसमें जो कि skin बच्चों की skin पे रेक्ट नहीं करेंगे क्योंकि वो fully natural है second है no parabens जो कि इसकी बहुत अची बात है no pathalates और 24 hour moisturization जो moisturization का पॉइंट है उसके बारे में मैं आपसे बात में बात करूंगी इसका जो सबसे अच्छा पॉइंट है वो है कि इसमें कोई parabens नहीं है कोई pathalates नहीं है so guys पहले बहुत सारे ऐसे baby products होते थे जिन में pathalates भी होते थे जिन में parabens भी होते थे जो कि हम लोगों ने कभी check ही नहीं किया ingredients में इविन कि मैंने भी अभी check नहीं किया बट अब बहुत सारी companies ऐसी आ रही है जो आपको parabens free product provide कर रही है जैसे कि थोड़े time पहले ही johnson and johnson company ने अपने products को change करके no paraben और no pathalates range निकाली वैसे ही यह जो product है dub ने निकाला है इसमें भी no parabens और no pathalates है which is a very good thing so guys अभी मैं actual product आपको दिखाती हूं कि इसकी consistency और इसका formula कैसा है so अभी आप देखेंगे कि जैसे की lotions होते हैं इसकी consistency lotion के जैसे नहीं है क्योंकि lotions थोड़े से liquid होते हैं but यह आप देख सकते हैं यह एक cream की form में है और ऐसे ही moisturizers हमारी बच्चों की skin को चाहिए होते हैं जो उनकी skin को well moisturize तो करें बट कोई sticky feeling भी ना दें उनको और आप देखेंगे कि किते अच्छे से blend हो रहा है और अभी आप देख सकते हैं कि यह fully अच्छे से blend हो गया है skin में और skin कितनी well moisturize लग रही है और बिल्कुल भी sticky feeling नहीं आ रही है क्योंकि हम अपनी बच्चों की skin पे बहुत ज़ादा चिपचिपे moisturizer वगरा भी नहीं लगा सकते अब बात करती हूँ इसकी final recommendation के बारे में तो definitely मैं इस product को recommend करती हूँ इसे मैं highly recommend करती हूँ क्योंकि इसका formula है formula मुझे बहुत ज़ादा पसंद आया personally क्योंकि है तो यह lotion ही इसका जो consistency है वो थोड़ी सी thick है जो कि winters के according बहुती appropriate है हमारे बच्चों की skin के लिए यह आपके बच्चों की skin को well hydrate तो रखता ही है but at the same time उन्हें बिल्कुल भी sticky feeling नहीं आती बिल्कुल भी sticky sticky सा नहीं लगता, oily oily सा नहीं लगता बट in case अगर आपके बच्चे की skin ज्यादा dry skin है तो आप इसमें थोड़ा सा extra virgin olive oil आप इसमें mix करके फिर लगा सकते हैं बट अगर ज्यादा dry है बट अगर normal skin है तो कोई problem नहीं है आप इसे अराम से लगा सकते हैं और अगर मैं बात करूँ 24 hour hydration की तो guys ऐसा कोई भी moisturiser नहीं होता जो 24 hour आपकी skin को moisturize करे especially winters में so timing के अगर मैं बात करूँ तो 4-5 hours यह आपके बच्चे की skin को hydrate रखता है skin पर बहुत अच्छा लगता है और इसकी जो fragments है बहुत ज़्यादा अच्छी है बहुत ज़्यादा calming है mild है और जो कि थोड़े time के बाद चली जाती है ऐसा नहीं है कि इसकी fragments काफी लंबी time तक रहती है so guys मेरी तरफ से इस product को एक big thumbs up है मुझे यह product बहुत ज़्यादा पसंद आया और मैं इसे definitely recommend करती हूँ आप इसे जुरूर इस्तिमाल कर सेखते हैं I hope guys आज का यह product review आपको पसंद आया होगा और आपके लिए helpful ही रहेगा so thank you so much guys this video को देखने के लिए और please do like share and subscribe to my channel and thank you so much god bless you all bye bye